हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास इलेवेंथ फिजिक्स में चैप्टर सेकेंड चल रहा बच्चों। आज का टॉपिक है विस्थापन और दूरी में अंतर। क्वेश्चन कभी-कभी टिप्पणी में भी पूछ दिया जाता है कि दूरी किसे कहते हैं समझाइए, या विस्थापन किसे कहते हैं। एक नंबर में भी पूछा जा सकता है, बाकी अंतर तो काफी महत्वपूर्ण है। चलिए बात करते हैं बच्चों, सबसे पहले दूरी। दूरी है क्या? वस्तु द्वारा तय की गई पथ की लंबाई। जैसे मान लीजिए एक बिंदु ए, ए है, यहां से कोई वस्तु चल रही बच्चों और यहां तक पहुंचा, तो इस पथ की लंबाई क्या है, इस पथ की लंबाई क्या है, इस लंबाई को ही हम वस्तु की दूरी कहते हैं। लेकिन जो विस्थापन होता है वो पथ की लंबाई पर निर्भर नहीं करता, पथ की लंबाई पर निर्भर नहीं करता। जैसे यहां से चला, बिंदु ए से चला और बिंदु बी तक पहुंचा, तो एक निश्चित दिशा पे चल रहा होता है, एक निश्चित दिशा होती है इसकी, निश्चित दिशा, निश्चित दिशा होनी चाहिए। और निश्चित दिशा में इकाई समय में दो बिंदुओं के बीच का अंतर, यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पर एक निश्चित बिंदु है, यहाँ पे एक निश्चित बिंदु है, इसका निर्देशांक होगा, इसका निर्देशांक होगा, तो इन दोनों बिंदुओं के जो बीच का अंतर होगा, मतलब दूरी का अंतर एक प्रकार से, उसका विस्थापन कहलाता है। हालांकि इसकी परिभाषा बहुत सिंपल है कि जैसे मैं यहाँ पे कह दिया कि इकाई समय अंतराल पर वस्तु द्वारा तय की गई पथ की लंबाई, तय की गई पथ की लंबाई, ए से बी तक की लंबाई क्या है बच्चों, विस्थापन। लेकिन जब एक निश्चित दिशा में तय करे, एक विशेष दिशा में गतिमान वस्तु के स्थित परिवर्तन को, यहां पर हम बोल देंगे स्थित परिवर्तन को, पहले कहां था फिर कहां है, तो दो बिंदुओं के बीच जो अंतर है वो उसका विस्थापन कहला जाता है। विस्थापन का मतलब है पहले कहां था और बाद में कहां है, सिर्फ इतना डिफरेंस है और कितना डिस्टेंस तय कर लिया। दूरी हम जैसे मान लीजिए जाने का और आने का हम दोनों का लेते हैं, लेकिन विस्थापन ऐसा नहीं मानते। विस्थापन वास्तविक रूप से यदि वापस आ गया तो विस्थापन शून्य हो जाएगा। विस्थापन का मतलब अपने स्थान से परिवर्तन हो जाना, नहीं बोलते लोग विस्थापित हो गए, मतलब कुछ डिस्टेंस दूर चले गए, तो विस्थापन है, अंतर करके हम निकालते हैं। लेकिन दूरी भाई गए हैं और लौटे हैं वो भी, उसका भी हम माप सकते हैं दूरी। जैसे हमने कहा कि एक व्यक्ति बिंदु ए से चला, ठीक है, मान लीजिए मैं कहता हूं 100 मीटर की दूरी तय की, अब बी तक गया और फिर से वापस आया तो फिर से 100 मीटर, तो दूरी कितना हो गया टोटल, जाने और आने में टोटल दूरी नापेंगे तो भैया 200 मीटर हो जाएगा, मतलब जाने में भी 100 मीटर और आने में भी 100 मीटर, तो टोटल दूरी हो जाएगा 200 मीटर। लेकिन विस्थापन क्या हुआ, जहां से चला वहीं पे आ गया, तो क्या विस्थापित हुआ, अपने ही स्थान पर है, तो विस्थापन यहाँ पर शून्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विस्थापन शून्य हो जाएगा। अब अब तो थोड़ा बहुत आपको समझ में आ गया होगा चीजें क्या है कि भाई विस्थापन का मतलब होता है अपने स्थिति में परिवर्तन। यदि वो जाकर के पुनः अपने मूल स्थिति पे आ गए तो वहां पे विस्थापन नहीं है। जैसे घड़ी की सुई एक मिनट में एक बार चक्कर लगा ली तो विस्थापन शून्य हो जाता है। पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर तीन सौ पैंसठ दिन में चक्कर लगाता है तो विस्थापन शून्य हो गया, लेकिन दूरी तो तय किया होगा, पथ की लंबाई दूरी है, लेकिन विस्थापन वहां पे शून्य हो जाता है बच्चों। ये हमेशा याद रखना। कुछ समझ में आया? इसका मतलब विस्थापन शून्य हो सकता है लेकिन दूरी कभी भी शून्य नहीं हो सकता, सदैव धनात्मक ही होगा। विस्थापन धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। तो दूरी किसे कहते हैं? किसी भी निश्चित समय अंतराल पर पथ की लंबाई, वस्तु द्वारा तय की गई पथ की लंबाई आपका दूरी है। लेकिन वहीं पे विस्थापन क्या है? एक निश्चित दिशा में वस्तु जब तय करता है, गति करता है, यानी एक विशेष दिशा में गतिमान वस्तु की स्थित परिवर्तन को, स्थित परिवर्तन को उसका हम विस्थापन कहते हैं। दिए गए समांतराल में वस्तु के स्थित निर्देशांकों के अंतर के तुल्य होता है। ये बच्चों दिए गए समांतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई के तुल्य होता है, यानी पथ का लंबाई दूरी है, लेकिन विस्थापन ऐसा नहीं होता है। समझ रहे हैं? ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है विस्थापन और दूरी में डिफरेंस। अब यहां पर मैंने आपको कहा कि विस्थापन यदि मान लीजिए कोई वस्तु वृत्ति मार्ग पर गति करता है तो एक चक्कर लगाया तो विस्थापन शून्य हो गया, अपने स्थिति से पुनः वापस लौट आया, यानी अपने स्थिति से कुछ दूरी तक गया, पुनः वहां पर आ गया, तो विस्थापन नहीं हुआ। विस्थापन मतलब स्थिति परिवर्तन। जैसे पृथ्वी एक बार चक्कर लगा लिया और पुनः अपने मूल स्थिति पे आ गया तो उसका विस्थापन हुआ ही नहीं। जब विस्थापन नहीं हुआ मतलब स्थिति परिवर्तन नहीं हुई, जिस स्थिति में था उसी स्थिति में आ गया तो वहां पे विस्थापन शून्य हो गया। मतलब विस्थापन शून्य हो सकता है लेकिन दूरी कभी भी शून्य नहीं हो सकता। विस्थापन में एक निश्चित दिशा होती है इसलिए सदिश राशि है, जबकि दूरी में कोई दिशा की जरूरत नहीं होती इसलिए अदिश राशि है। ठीक है बच्चों, तो विस्थापन में आप लोग लिख लेना, विस्थापन एक सदिश राशि है, दूरी एक अदिश राशि है। विस्थापन धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है, लेकिन जो दूरी है कभी भी शून्य नहीं होता, हमेशा धनात्मक होता है। अब जैसे दूरी की बात करते हैं तो दूरी पथ की आकृति पर निर्भर करेगा, क्योंकि हम लंबाई मापेंगे तो पथ की आकृति पर निर्भर करेगा, लेकिन विस्थापन निर्भर नहीं करता, केवल प्रारंभिक और अंतिम। विस्थापन वस्तु के पथ, पथ पर आकृति पर निर्भर नहीं करता, प्रारंभिक और अंतिम स्थिति पर निर्भर करता है कि अंतिम में से प्रारंभिक घटा देते हैं तो डिफरेंस निकल कर आ जाता है। विस्थापन का मान बच्चों दूरी के बराबर या उससे छोटा ही होता है, लेकिन दूरी का मान विस्थापन से बड़ा होता है। यदि इसके मात्रक की बात करें तो दूरी का मात्रक भी आपका, दूरी एक लंबाई है तो मीटर हो जाएगा और विस्थापन का भी मीटर होगा। विमीय सूत्र आप जब लिखोगे तो विमीय सूत्र में क्या होगा, M zero L T zero, दोनों का विमीय सूत्र है। द्रव्यमान नहीं है, केवल लंबाई है, समय भी नहीं है, तो ये दोनों का विमीय सूत्र है बच्चों, दोनों का विमीय सूत्र है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, बाकी कुछ है ही नहीं इसमें यार, छोटा सा टॉपिक है, आप लोगों से बन ही जाएगा। इसका परिमाण यानी विस्थापन का परिमाण दूरी के बराबर या इससे हमेशा छोटा होता है, लेकिन दूरी का जो परिमाण है बच्चों विस्थापन से हमेशा अधिक होता है या विस्थापन के बराबर होता है। नोट डाउन कर लेना, ठीक है। विस्थापन वस्तु के पथ के या आकृति पर निर्भर बिल्कुल नहीं करता, प्रारंभिक और अंतिम स्थिति पर निर्भर करता है, लेकिन दूरी जो है पथ के आकृति पर निर्भर करता है, पथ की स्थिति पर निर्भर करता है।
तो ये डिफरेंस था, आप लोगों को चार डिफरेंस तैयार करना ही है। छोटे छोटे टॉपिक के माध्यम से सारी डाउट क्लियर की जाती है। यदि आप इलेवेंथ क्लास में चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपको नोट्स चाहिए बच्चों तो कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, ये मेरा पर्सनल नंबर है। एक छोटा सा अमाउंट लगता है, मात्र हंड्रेड रुपीज। प्रॉपर रूप से ऑल चैप्टर नोट्स दिए जाते हैं। जिनको भी नोट्स लेना है तो बेहतर रूप से नोट्स लेकर तैयारी करें। कंटेक्ट नंबर मैंने आपने अपना पर्सनल नंबर शेयर कर दिया है, आपको किसी भी प्रकार से कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। पर्सनल नंबर शेयर करने का रीजन यही होता है ताकि आप लोग ये ना सोचो कि कोई फ्रॉड कर देगा हमारे साथ। बहुत सारे बच्चे कॉल करते हैं ना कि सर सौ रुपये में फ्रॉड तो नहीं होगा। भाई सौ रुपये में आपके साथ फ्रॉड नहीं होगा, बिल्कुल निश्चिंत रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।